Hello and welcome back to channel one guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया था, एग्जाम जो bsc nursing के एग्जाम्स होते हैं उसको पास करने के लिए क्या करना चाहिए, प्रिपरेशन स्ट्रैटेजीज वगैरह, उसमें हमने स्टडी टिप्स वगैरह डिस्कस किए थे। उसी में स्पेशली वो semester exams के लिए था, muhs semester exams, बाकी सारे semester exam बेसिकली muhs के लिए भी मैंने वहां पे मेंशन किया था। उसमें एक कमेंट मुझे आई थी जो कि मुझे लगा इसके ऊपर वीडियो बनाना चाहिए। आफ्टर that जिन्होंने वो कमेंट किया था उन्होंने मुझे डीएम भी किया इंस्टाग्राम पे, तो I thought कि इसके ऊपर डेफिनेटली वीडियो बनाना चाहिए। और आज के इस वीडियो में हम वही चीज़ देखने वाले हैं कि जो muhs का पेपर होता है सेमेस्टर का, वो सॉल्व कैसे करें या फिर कैसे muhs के एग्जाम को हम लिखें, how to write the exam. ठीक है, तो एक एक चीज जो मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला, हो सकता है थोड़ा लंबा हो वीडियो या फिर बहुत छोटा भी हो, पता नहीं, बट जो भी मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ ध्यान दो, समझो एंड then बाकी जो आपको इंप्लीमेंट करना है आपका भी दिमाग लगाओ एंड अकॉर्डिंगली इंप्लीमेंट करो। अब यहाँ पे अगर मैं होता तो मैं कैसे एग्जाम को सॉल्व करता, कैसे लिखता, और हमारे मेरे टाइम पे एनुअल पैटर्न हुआ करता था तो उस टाइम पे भी मैं कैसे लिखता था, तो वो दोनों चीजों का मिक्स करके मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, ताकि यस I believe जो मैं करता हूं मेरे लिए वो वर्क करता है, तो I believe ये आपके लिए भी वर्क करेगा। सो वीडियो ध्यान से देखो। पहली चीज अभी क्या है ना, पहले क्या होता था कि 42 पेजेस आपको एग्जाम में 42 पेजेस हुआ करते थे। कितने? 42 पेजेस। फिर वो अभी 44 ये पेजेस हुआ करते थे आपके आंसर बुक में, राइट? आंसर बुक, यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा शीट नहीं मिलती, आंसर बुक में ही आपको लिखना पड़ता है। वही आंसर बुक में आपका जो भी पूरा एग्जाम है 75 मार्क्स का वो आपको कंप्लीट करना है, जिसमें सेक्शन ए है, सेक्शन बी है, जिसमें बेसिकली दो सब्जेक्ट्स होते हैं, तो वो सब कुछ आपको कंप्लीट करना है। अभी क्या सीन है कि ये जो आंसर बुक है अभी आज की डेट में, तो ये हो गई है 40, भाई क्या हो रहा है, हाँ 46 पेजेस की, 46 पेजेस वाली आंसर बुक अब आ रही है, मतलब अभी आपको मिलती है 46 पेजेस वाली बुक, 46। अब इस 46 पेजेस में एक जो पेज है, पहला जो पेज होता है वो होता है आपके एमसीक्यूज के लिए। किस चीज के लिए होता है? आपके एमसीक्यूज के लिए। यहाँ पे आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करने होते हैं। ध्यान दो, समझो, गलती मत करो। आपको एक चीज मेक श्योर करनी है, जब भी आप पेपर Attempt करते हो muhs में, आपको क्वेश्चन नंबर डालना, क्वेश्चन नंबर जो होता है वो मेंशन करना बिल्कुल भी भूलना नहीं है, ध्यान दे के क्वेश्चन नंबर डालो। उसमें भी अगर क्वेश्चन, जो क्वेश्चन पेपर है वहां पे अगर ऐसा है क्वेश्चन नंबर ए, फिर उसमें है रोमन लेटर में है वन, इस प्रकार से ब्रैकेट है, टू इस प्रकार से ब्रैकेट है, अगर है क्वेश्चन नंबर बी उसमें है ए और सर्कल है, बी सर्कल है, तो जैसे नंबरिंग से जिस प्रकार से है वही नंबर्स आपको देने हैं। अगर आप आंसर बुक में वो क्वेश्चन नंबर ए की जगह लिखते हो क्वेश्चन नंबर वन, तो कहाँ है क्वेश्चन नंबर वन, पेपर में नहीं है और इतना सम, नहीं समझ लिया जाता, आपको वहां पे जीरो मार्क्स। अगर आप सिर्फ डाला है, आपने क्यू डाला है और क्वेश्चन नंबर नहीं डाला या फिर सिर्फ क्वेश्चन नंबर ए डाला है, इसमें जो सब क्वेश्चन है उसके क्वेश्चन नहीं डाले हैं ना, तो जीरो मार्क्स मिलते हैं, पूरा तीन घंटा नुकसान, घाटा। तो पहली चीज क्वेश्चन नंबर पर ध्यान दो, फोकस मतलब ये कंसंट्रेशन के साथ अच्छे से लिखो, सिर्फ लिखने के लिए पेपर मत लिखो या फिर लिख रहे हो इतना प्रेशर में मत आ जाना कि बेसिक चीज है वो हाथ से चली जाए, बड़ा मिस्टेक ना हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर लिखना है। अब एमसीक्यूज में क्या है कि एक ही शीट है, उस एक शीट में अगर ये एक आ, चलो इसको थोड़ी देर के लिए हम मिटा देते हैं, क्लीन कर दे, ये तो चीज समझ में आई होगी आपको डेफिनेटली। हाँ, एक, एक जो पेज है आंसर बुक का आपका, उसमें वन टू थ्री फोर ऐसे फिफ्टीन तक, एंड अगेन यहाँ पे दूसरा पार्टीशन होता है यहाँ से लेके थर्टी तक। एमसीक्यूज आपको थर्टी नहीं है, ठीक है, तीस एमसीक्यूज आपको नहीं है, आपको सिर्फ पहले के कुछ एमसीक्यूज फर्स्ट सेक्शन में के जो होने वाले थे वो एमसीक्यूज और सेकंड सेक्शन वाले एमसीक्यूज। तो यहाँ पे आपको प्रॉपर क्वेश्चन नंबर वगैरह मेंशन करना है, और अगर यहाँ पे आपको एमसीक्यू है तो वो उसका Attempt यहाँ पे आंसर करना है, उसका आंसर यहाँ पे Attempt करना है इसी शीट पे, एक ही शीट पे सेक्शन ए और सेक्शन बी वाले जो एमसीक्यूज है। अब इसमें क्या है कि दो क्वेश्चन पेपर मिलते हैं, दो क्वेश्चन पेपर। तो एक जो क्वेश्चन पेपर होता है, पहला क्वेश्चन पेपर वो होता है एमसीक्यूज वाला। पहले ये होता था कि एमसीक्यूज के लिए हाफ थर्टी मिनट्स दिए जाते थे, फिर पहले एमसीक्यू सॉल्व करो, फिर वो पेपर लेके फिर आपका जो थ्योरी है वो लिखने पड़ता था। अभी वे सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन अभी वैसा नहीं है, इसी टाइम में सेपरेट टाइम नहीं है, उसी टाइम में आपको दो क्वेश्चन पेपर दिए जाएंगे, एक में एमसीक्यूज के लिए, तो एमसीक्यू सॉल्व कर लो, जितने भी तेरह चौदह क्वेश्चन थर्टीन एमसीक्यूज बेसिकली होते हैं, तो thirteen MCQs A B section A और बी को मिला के, तो वो आपको एक ही क्वेश्चन पेपर में मिलेंगे, वो आपको सॉल्व करने हैं आंसर बुक के सबसे पहले पेज पे, ठीक है। सबसे पहले ये कर लो। अगर आपको लगता है कि मैं लेंथ जो क्वेश्चन है वहां पे जाता हूँ सब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन पे, तो वो करो, बट मेरा आपको मानना है स्टेप बाय स्टेप चलो, डायरेक्टली बीच में यहाँ वहाँ मत घुसो, हाँ जो, जो रोड है वो फॉलो करो, यहाँ वहाँ शॉर्टकट के चक्कर में गुम जाओगे। सो एमसीक्यूज पहले कर लो, ठीक है। उसके बाद आते हैं फिर आपके short answer questions, very short answer questions, long answer question या फिर ऐसे टाइप क्वेश्चंस। अब जो क्वेश्चंस तीन मार्क के लिए है, दो मार्क के लिए है, पाँच मार्क के लिए, बड़े क्वेश्चन है। बेसिकली एक चीज ध्यान में रखो कि ये एक पेज गया, बाकी आपके पास 44 पेजेस है। उस 44 पेजेस का ये 13 मार्क्स है, 75 में से 30 मार्क्स निकाल लो, कितने हुए आपके पास 62। 62 मार्क्स जो आपके रिटर्न में है, आ, लिखने के लिए सब्जेक्टिव है, तो वो उसको 40 से डिवाइड करो, 44 या फिर 42 से डिवाइड करो, एंड अकॉर्डिंगली एक मार्क के लिए आपको उतने पेजेस और उतना टाइम आपको लेना है। कैलकुलेशन ये आपको करना है। अब ये सब कुछ मैं परोस के नहीं दे रहा, ठीक है, बट अगर एक आइडिया भी आपको दूं तो पांच मार्क का अगर एक क्वेश्चन है पांच मार्क का, तो उसके लिए आपको टू एंड हाफ पेज लिखना चाहिए, लिखना चाहिए। और टू एंड हाफ पेज लिखना है, इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी लिख दो, कुछ भी भर दो। एनाटॉमी का पेपर है तो एनाटॉमी के पेपर में आप क्या कर सकते हो, अगर पूछा गया है आ, किसी का स्ट्रक्चर पूछा गया है, ग्रॉस लोकेशन, तो आप सबसे पहली चीज आपको करनी है डायग्राम ड्रॉ करो, डायग्राम आधे पेज में आ जाएगी। फिर उसके बाद में उसका एक्सप्लेनेशन, अगर ब्लड सप्लाई पूछा गया है डायग्राम ड्रॉ करो ब्लड सप्लाई का, फिर उसका एक्सप्लेनेशन, दो ढाई पेज ऐसे ही भर जाएंगे। और प्रॉपर जब आप अटेम्प्ट करते हो ना, तो मेक श्योर कि ये जो मार्जिन है, ये जो मार्जिन होती है, इसमें एक्स्ट्रा लाइंस ड्रॉ करके टाइम वेस्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। ये अगर मार्जिन एक ऑलरेडी है ना, तो इस मार्जिन के इस साइड पे आपको आंसर लिखने हैं, ठीक है। ये जो मार्जिन है इसके ये वाले एरिया में आपको आंसर लिखने हैं, और ये जो मार्जिन है यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर लिखने हैं। अगर आप क्वेश्चन नंबर मार्जिन के इस साइड पे लिखते हो तो कंसीडर नहीं किया जाएगा। हर कोई समझदार, मतलब समझ नहीं लेता, अंडरस्टैंड नहीं कर लेता आपको, समझदार सब होते हैं, इतना एफर्ट्स लेने के लिए सबके पास टाइम नहीं होता है। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे लिखो और आपका जो भी आंसर का कंटेंट है वो यहाँ पे लिखो, गलती मत करो, यहीं पे गलती करते हो और फंस जाते हो, ठीक है। एंड अगर आप आंसर में पॉइंट्स लिख रहे हो तो वो पॉइंट्स मार्जिन के इस साइड में नहीं आने चाहिए। क्यों? क्योंकि ये साइड किसकी है, क्वेश्चन नंबर की है। अगर आप पॉइंट लिख रहे हो तो जैसे कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ए का फर्स्ट क्वेश्चन है, और फिर उसमें अगर आपने ये आंसर दिया है, लिख रहे हो आपने एक लाइन दो लाइन, फिर इसमें आपको पॉइंट देना है ए, तो वो पॉइंट दो, बी, फिर वो पॉइंट दो, जितना हो सके पॉइंट वाइज लिखे और जो पॉइंट है उसको हाईलाइट करे। अब एक और चीज, एक जो शॉर्ट आंसर क्वेश्चन और लॉन्ग आंसर क्वेश्चन के लिए आ, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ये जरूर करें, ताकि प्रेजेंटेशन अगर अच्छा हुआ तो डेफिनेटली जो एग्जामिनर आपका पेपर देख के ही खुश हो जाएगा। एंड वो एक आपके आपके लिए उस पर्टिकुलर पेपर को देखकर एग्जामिनर के मन में एक सॉफ्ट कॉर्नर बन जाता है। अगर प्रेजेंटेशन अच्छा रहा तो हैंडराइटिंग भले ही अच्छी नहीं हो बट प्रेजेंटेशन अच्छा करिए, ठीक है। जरूरी नहीं कि हैंडराइटिंग आपकी बहुत बेहतर बेस्ट होनी, नहीं, विद टाइम हैंडराइटिंग नीचे नीचे चली जाती है क्योंकि आपका स्पीड भी आपको बढ़ाना है, राइट। तो राइटिंग की प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे क्या करना है, जैसे कि अगर आपने पॉइंट स्टार्ट किया, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपका आंसर आपने लिखा है, तो फर्स्ट पॉइंट मुझे लिखना है, तो यहाँ पे मैंने एक पॉइंट लिखा है, जो भी हेडिंग है उस पॉइंट की वो हेडिंग लिखी है, यहाँ पे मैं कोलन दे दूंगा। अब हमें क्या करना है कि ये जो पॉइंट है ना वो दिखना चाहिए, हाईलाइट होना चाहिए। उसके लिए आप अंडरलाइन करो, सिंगल करो, डबल करो, पेंसिल की, पेंसिल से करने की जरूरत नहीं है, पेन से ही करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये दिखना चाहिए, इसलिए इसको स्पेस छोड़ना है। ये जो आगे की जगह है ना वो ब्लैंक छोड़ दो और यहां से लिखना शुरू करो। इसके नीचे वाला स्पेस रह गया और इसके आगे का स्पेस रह गया, तो ये पॉइंट हाईलाइट होगा। ऐसे ही जब भी आप पॉइंट वाइज लिखोगे, जैसे कि ग्रॉस स्ट्रक्चर है तो नीचे लिखो, जैसे कि लोकेशन साइज है लिखो, शेप है लिखो एनाटॉमी में, वही आप फिजियोलॉजी में भी कर सकते हो। जो भी फंक्शंस लिख रहे हो, पहला फंक्शन है जैसे कि for example regulating the temperature या फिर regulating body temperature, regulating heat of the body, तो जो भी है और उसका एक्सप्लेनेशन आप बाद में लिखते जाओ। इससे क्या होगा, आपका पॉइंट हाईलाइट होगा, ज्यादा टाइम वेस्ट आपका पेपर चेकिंग में नहीं जाएगा। तुरंत देखते ही, अभी तो जो आपके पेपर है वो पीडीएफ फॉर्म में चेक हो गया, पीडीएफ फॉर्म में मतलब कंप्यूटर चेक नहीं करने वाला है, जो भी आपका पेपर है उसका, उसको स्कैन किया जाएगा और वो पीडीएफ एग्जामिनर के जो टीचर से चेक करने वाले हैं उनकी तरफ सेंड किए जाएंगे, शेयर किए जाएंगे एंड वो वैसे ही चेक कर लेंगे। जो ट्रैवलिंग वगैरह बहुत टाइम जाता था, अभी आपको I don't think so ज़्यादा टाइम लगेगा आपके रिजल्ट्स में, क्योंकि एग्जाम्स में भी ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा है, तुरंत एग्जाम्स आ जा रहे हैं, तो रिजल्ट्स में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ये बेसिक चीज़ है और ये आपको फॉलो करना है शॉर्ट आंसर क्वेश्चन के लिए, वेरी शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर क्वेश्चन के लिए। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि क्या वो क्वेश्चन मल्टीपल क्वेश्चन है, मतलब दो चीजें पूछी गई है, कितनी चीजें पूछी गई है, जो पूछा गया है क्वेश्चन में वही आपको आपके आंसर में लिखना है, उससे ज्यादा एक्स्ट्रा मत लिखो। अगर आपको पता है सही है कोई बात नहीं है, आपको उनसा उस पर्टिकुलर चीज का आपको मार्क्स नहीं मिलने वाला है। जो एग्जाम के क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है, मेंशन है, उसी बात को लिखने के लिए आपको मार्क्स मिलने वाले हैं। इसलिए टाइम वेस्ट मत करिए, जो आपको पता है वो लिखने के चक्कर में, होशियारी करने के चक्कर में टाइम वेस्ट भी होगा और आपके मार्क्स भी नहीं मिलेंगे। इन्वेस्ट जब आप करते हो, आपका टाइम और आपका लिखना जो इन्वेस्ट करते हो उसका रिटर्न्स आपको आने चाहिए, that is आपके मार्क्स। तो जीरो इन्वेस्टमेंट, डेड इन्वेस्टमेंट में भरोसा बिल्कुल मत करो, वहां पे आपको कुछ आपकी मतलब दाल नहीं गलेगी और आप खत्म हो जाएगा, सब कुछ खराब हो जाएगा, ठीक है। तो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में बेसिकली क्या होता है, दो से तीन चीजें पूछी जाती है। फॉर एग्जाम्पल एनाटॉमी में जैसे कि describe left lung Draw a neat label diagram या फिर जो भी होगा वो एक्सप्लेन द ब्लड सप्लाई, तो ऐसे दो या तीन चीजें पूछी जाएगी, तो वो प्रॉपर एक एक मेंशन करो। समझना चाहिए कि ये आप डायग्राम है, अगर वहाँ पे नंबर दिए गए हैं तो ही नंबर डालो, नंबर नहीं है तो आपके मन से नंबर मत डालो। हाँ, पॉइंट वाइज आप कर सकते हो तो वो पॉइंट वाइज आप करिए, ठीक है। और उसके बाद जो भी डायग्राम है, जो भी चीजें है, वो इस प्रकार से हाईलाइट अगर हो जाए तो क्या ही बदर है। और पहले एक और नेगेटिव चीज जाती है, जब आप ऐसे लाइंस एक्स्ट्रा मारते हो ना मार्जिन्स, तो वो नेगेटिव चला जाता है। आपको लगता होगा कि बहुत बढ़िया जाता है, लाइंस मारूँगा, नहीं, आंसर लिखो। कंटेंट इज द किंग, ये ध्यान में रखो। कंटेंट आप जो लिखोगे वो इसका राजा है, वो किंग है, उसी के आधार पे आपको मार्क्स मिलने वाले हैं, आपके डेकोरेशन के आधार पे मार्क्स नहीं मिलने वाले। ये कोई आर्ट या फिर ड्राइंग कंपटीशन नहीं है, मेहंदी कंपटीशन नहीं है, तो मेहंदी मत बनाओ। सेकेंड थिंग, अगर आपको अच्छा करना है तो यस, आप जो ट्री डायग्राम्स है ना, ट्री डायग्राम्स आप बना सकते हो। ट्री डायग्राम्स के थ्रू आप पॉइंट्स एक्सप्रेस कर सकते हो, जैसे कि फंक्शंस ऑफ हॉस्पिटल है तो वो आप ट्री डायग्राम बनाइए, ब्रांचेस ऑफ साइकोलॉजी है ट्री डायग्राम बनाइए, scopes of sociology tree diagram बनाइए, वो कर सकते हो। ज्यादा डेकोरेशन करने की जरूरत नहीं है, आम का पेड़ बनाओ, नींबू का पेड़ बनाओ, वो मत करो, ठीक है। जो नॉर्मल है ट्री डायग्राम, जैसे कि इवन ये भी बहुत ठीक है, इनफ है, इस प्रकार से डायग्राम भी इनफ है। और बाकी फिर आप जितना क्रिएटिव हो सकते हैं वो, बट इतना भी मत करो कि बहुत टाइम चले जाएँगे एंड वो इरिटेट हो जाएँगे, क्या यार सिर्फ इसको इसको सिर्फ इंप्रेस करने के लिए दिख रहा है। एक और इंपॉर्टेंट चीज, थर्ड चीज, जब आप एग्जाम में लिखते हो तो आपको क्या समझ में आया है वो लिखना है, आपके मन से लिखना है, आपके लैंग्वेज में लिखना है। अब जब मैं बोलता हूं आपके लैंग्वेज में लिखना है, इसका मतलब ये नहीं कि आपको मराठी में लिखना है, हिंदी में लिखना है, गुजराती में लिखना है, उर्दू में लिखना है, संस्कृत नहीं, आपके लैंग्वेज में लिखना है इन द सेंस कि जो बुक में है ना, कि वो वर्ड टू वर्ड लिखने की जरूरत नहीं है। उसमें जो इंपॉर्टेंट है, जैसे कि साइज है, तो वो साइज कितनी है, फाइव एम एम ये साइज है ना, ये इंपॉर्टेंट है। तो वो आप पेपर में जब आप लिखते हो ना, तो वो प्रेजेंट करते समय आपके स्टाइल में लिखो, the size of this is five M M and it and it size is, या फिर फाइव सेंटीमीटर, और जो आपके मन में जो आपको लगता है वो लिख सकते हो। जो लगता है ये नहीं, बट ये फैक्चुअल जो सही है ना वही लिखना है। बट आप स्टाइल चेंज कर सकते हो, आपके स्टाइल से लिखो, ठीक है। लैंग्वेज इंग्लिश ही होनी चाहिए, बुकिश लैंग्वेज में मत लिखो, आपको जो समझ में आया है वो हिसाब से लिखो। ऑर्डर आप चेंज कर सकते हो, कोई बात नहीं है, but as per the question, ठीक है। फंक्शंस पूछे गए हैं, तो अगर दिया है कि ये ऑक्सीजन एक्सचेंज करता है, वो करता है, हाँ तो पता है, बट आप अपने हिसाब से लिख सकते हो, जो है वही है, बट आपके स्टाइल में लिखो। I hope you are getting this.
एंड ये चीज़ें बहुत बेसिक चीज़ है। इसमें अब आता है कि खुश रहिए, कॉन्फिडेंट रहिए, खुद में बिलीव करिए, जो पढ़ा है वो आप कभी भी भूलोगे नहीं, जो पढ़ा है वही एग्जाम में आएगा। जब मैं एग्जाम में जाता था, एक चीज़ ये भी थी कि जो पढ़ा है वही एग्जाम में आने वाला है, मस्त प्रे वगैरह करके चले जाता था, फुल फ्री रिलैक्स और कॉन्फिडेंस के साथ जाता था। एंड कभी भी मैंने या फिर कोई देखेगा नहीं, किसी ने मुझे देखा नहीं कि मैं वरीड हूँ एग्जाम के टाइम में। कभी भी मैंने एग्जाम में गया शिवर हो रहा, ऐसा कभी भी हुआ नहीं। एग्जाम के टाइम में मैं आराम से बैठा हूँ, एकदम स्टाइल जैसे कि मैं गार्डन में ही घूमने आया हूँ या फिर कोई मॉडलिंग ही करने आया हूँ, इस प्रकार से मैं जाता था एकदम आराम से और बैठता था। एंड रिजल्ट्स में सब कुछ चीज़ें देखती थी। मुझे किसी ने कभी स्टडी करते हुए भी देखा नहीं। मैं छुप, इसका मतलब नहीं कि मैं छुप के स्टडी करता था, नहीं, जो मुझे पता है कब क्या करना है वो टाइम पे करता था। सो, आपको भी यही चीज़ बोलूँगा, बी रिलैक्स, बी कॉन्फिडेंट, और जो आपने स्टडी किया है वही एग्जाम में आएगा। इस हिसाब से आपका माइंड सेट होना चाहिए। कब? ये एग्जाम के दिन, एग्जाम के पहले नहीं, एग्जाम के दिन। जब आप आज एग्जाम है, दस बजे एग्जाम है, सो आठ बजे से आपके माइंड में ये होना चाहिए कि जो पढ़ा है वही आने वाला है। ऐसा नहीं कि शुरू से ही हाँ मैं इतना ही पढ़ूंगा यही आएगा, नहीं, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आप एग्जाम सॉल्व करिए। एंड इसमें अगर आपको कोई कुछ चीज़ लगती है तो आप ज़रूर कमेंट करिए, या फिर इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम करिए, या फिर हमारे साथ कंसल्टेशन कॉल बुक करिए, मैं आपके साथ बात करूंगा एंड हम आपको सो आपके जो भी चीज़ है वो सॉल्व करने की हम कोशिश डेफिनेटली करेंगे, ठीक है। That's it in this video. I hope ये फॉर्म अगर I believe कि अगर ये ये चीज़ें फॉलो करते हो तो डेफिनेटली रिजल्ट्स एंड प्रिपरेशन भी इंपॉर्टेंट। ये मैंने प्रेजेंटेशन का पार्ट बताया, ये मैंने लिखने का पार्ट बताया है, लेकिन दो पीस इंपॉर्टेंट है, एक है प्रिपरेशन और एक है प्रेजेंटेशन। प्रिपरेशन पे ऑलरेडी वीडियो था, अब ये प्रेजेंटेशन की बात आई, ये प्रेजेंटेशन और आप खुद का प्रेजेंटेशन, मतलब सिर्फ एग्जाम में नहीं, आप भी कैसे होते हो, आपका एटीट्यूड, आपका माइंडसेट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी हेल्थ भी इंपॉर्टेंट है। सो, एकदम तुस्त, मतलब एकदम अच्छे से जाइए, पॉजिटिव माइंडसेट के जाइए, होप के साथ जाइए कि अच्छा ही होने वाला है, बेस्ट होने वाला है, and you will get the best results. So that's it in this video. I hope आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपके सारे दोस्तों के साथ पूरे MUHS में, पूरे महाराष्ट्र में, पूरे इंडिया में इस वीडियो को फैलाइए, ताकि वो लोग भी अगर Attempt कर रहे हो तो इसका उनको उपयोग हो, हेल्प मिले। मिलते हैं किसी अच्छे टॉपिक के साथ, आप सजेस्ट करिए, उस पर हम जरूर वीडियो बनाएंगे। तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.